उधर महिला अंडर 19 विश्व कप पर team india ने कब्जा कर देश का नाम रोशन कर दिया। फाइनल मुकाबले में भारत की बेटियों ने इंग्लैंड को सात विकेट से शर्मनाक हार का चेहरा दिखाया। वहीं भारतीय टीम की जीत के बाद पूरे देश में जश्न का माहौल है। इस शानदार जीत को हासिल करने में टीम की उपकप्तान Shweta Sehrawat का भी सराहनीय योगदान रहा। उन्होंने इस टूर्नामेंट में सात मैचों में 140 से ज्यादा की औसत से दो रन बनाए। वहीं सात पारियों में तीन अर्धशतक लगाने वाली श्वेता पूरे टूर्नामेंट में सिर्फ तीन बार आउट हुई हैं और उनका स्ट्राइक रेट 140 से ज्यादा रहा। हालाँकि श्वेता के परिवार ने भी श्वेता के साथ संघर्ष किया है। शुरुआत से लेकर अब तक उन्हें क्या-क्या परेशानियाँ देखने को मिली, उन्होंने News India से खास बातचीत में बताया।
श्वेता की माँ हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं और सीमा इनका नाम है। अगर एक चीज़ और आपको मैं दिखा दूँ, ये जो पूरी क्रिकेट की जो किट होती है ये इस तरीके से जो माता जी हैं वो संभाल के रखती हैं। और अब जब हम पहुँचे यहाँ पर तो उन्होंने दिखाया ये जो जैकेट है जो उसको पहन के उन्होंने खेलती थी, ये कब उन्होंने पहना था जैकेट?
ये इंडिया है बच्चों की, ये जो अपनी इंडिया जर्सी है बच्चों की, हाँ। ये अभी जस्ट जब ये इंडिया में बच्चे सेलेक्ट हुए थे उसके बाद की अभी जस्ट वहाँ से किट आया है इनका, क्योंकि बच्चों ने बेंगलोर से ये यहाँ पे उन्होंने कोरियर कर दिया था बाकी सामान, तो वहाँ तो एक नया किट मिल जाता है बच्चों।
अच्छा। कितना ज़्यादा खुशी है क्योंकि पूरा देश जो है इस वक्त खुश नज़र आ रहा है जो काम उन्होंने किया है।
सर बहुत खुशी है और बहुत प्राउड फील हो रहा है बच्चे के लिए, और हम तो उसकी जर्नी बहुत छोटे से देख रहे हैं, ऑब्वियसली पेरेंट्स हैं तो हमारा तो खुशी थोड़ा सा एक अलग ही लेवल का हो जाता है, लेकिन हाँ बहुत बहुत ज़्यादा खुश हैं हम।
एक और सवाल है, अगर बात करें कि एक लड़की होने के साथ साथ, क्योंकि आप माँ हैं और जिस तरीके से आपने पूरी तैयारी करवाई होगी, पूरा देश जानना चाहता है डाइट में आप क्या देती थी, खाती क्या थी वो आखिर जो इतने कोई भी बॉल हो सीधे बाउंड्री के बाहर जाती है?
<laughs> ये तो देखो खाने में वो बहुत नॉर्मल खाना पसंद करती है, बाहर की चीज़ें तो बहुत कम इसको लगता है कि नहीं कम ही खानी चाहिए, लेकिन हाँ छुटपन में थोड़ा सा खाती थी, पर धीरे धीरे जैसे जैसे मेच्योर होती चली गई या क्रिकेट की तरफ ज़्यादा होती चली गई, तब से हेल्दी फूड उसको यही लगने लगा कि नहीं नहीं मैं आ, मम्मी अच्छा घर का खाना होना चाहिए, रोटी सब्जी अच्छी भर के होनी चाहिए, थोड़ा सा घी भी, भी खा लूँ मैं, तो ये सब चीज़ें। बाकी उसका फेवरेट अगर आप बोलेंगे तो दाल चूरमा होता है और एक अच्छी सी भिंडी करारी सी अगर उसको बना दो वो भी उसके अपने हिसाब की होती है, वो खा लेती है। बाकी पनीर की डिशेस पसंद करती है।
बेस्ट हैं और उनकी तैयारी एक जो माता जी इनकी बेस्ट माँ इन्होंने कराई है। और ये देखिए, ये जो हमको ये दिखा रही थी यहाँ पर इन्होंने ये श्वेता की जैकेट और इस तरीके से जो पूरी किट है वो यहाँ पर पड़ी हुई है। हालाँकि पूरे देश में इस वक्त इस चीज़ को लेकर के ज़रूर चर्चा हो रही है कि जिस तरीके से भारत की बेटियों ने भारत का नाम ऊंचा किया है, भारत को एक कीर्तिमान दिलाया है, आने वाले दिनों में इस तरीके की जो कहानियाँ हैं और लिखी जाएंगी ताकि आने वाले और बेटियों का हौसला जो है बुलंद हो सके। कैमरामैन उपेंद्र के साथ गौरव मिश्रा, न्यूज इंडिया, दिल्ली।
हमारे साथ बातचीत करने के लिए श्वेता के जो पिताजी हैं वो इस वक्त मौजूद हैं और जिस तरीके से जो प्रदर्शन किया है श्वेता ने अंडर 19 क्रिकेट में, उसके बाद से पूरे देश में चर्चा हो रही है। ये बताइए कि अगर बात करें श्वेता की, पहले तो एक पिता होने के नाते किस तरीके का पहला रिएक्शन आपका होगा? तमाम लोगों के फ़ोन आ रहे होंगे, बहुत सारी खबरें आप तक पहुँच रही होंगी।
ऑब्वियसली रिएक्शन तो ब्रदर ऐसा है।
हमारे साथ बातचीत करने के लिए श्वेता के जो पिताजी हैं वो इस वक्त मौजूद हैं और जिस तरीके से जो प्रदर्शन किया है श्वेता ने अंडर 19 क्रिकेट में, उसके बाद से पूरे देश में चर्चा हो रही है। ये बताइए कि अगर बात करें श्वेता की, पहले तो एक पिता होने के नाते किस तरीके का पहला रिएक्शन आपका होगा? तमाम लोगों के फ़ोन आ रहे होंगे, बहुत सारी खबरें आप तक पहुंच रही होंगी।
ऑब्वियसली रिएक्शन तो ब्रदर ऐसा है कि मतलब सॉलिड जिसे बोलते हैं कि हाँ भाई बच्चों ने वो कर दिखाया हमारी लड़कियों ने जो हमारे हिंदुस्तान की रिक्वायरमेंट थी। प्रॉपर प्रॉपर मैच दिखाया उन्होंने थ्रू द कह सकते हैं टूर्नामेंट जैसे उन्होंने खेल के दिखाया, हर एक बच्चे ने अपनी ड्यूटी को प्रॉपर तरीके से चैनलाइज किया है वहाँ पे। आइदर वो फील्डिंग हो, बॉलिंग हो, बैटिंग हो, ऑब्वियसली बैटिंग में श्वेता का नाम आ रहा है जैसे। मैं कहता हूँ hats off to all girls, salute है कि आपने पहला वर्ल्ड कप वुमेन्स के लिए हमारे लिए अंडर 19 टीम लेके आई है।
ये बीसीसीआई ने पूरी टीम को खास करके अगर बात करें अहमदाबाद भी इनवाइट किया है और अपने तरफ से भी इनाम देने की बात निकल करके आ रही है। ये किस तरीके से एक और दूसरा एक इसी में मैसेज मैं चाहूँगा कि उन लोगों के लिए आप क्या कहेंगे जो बेटियों को लेकर के तरह तरह की भ्रांतियाँ रखते हैं, उनके लिए क्या संदेश होगा?
उनके लिए संदेश ये है भाई आंखें खोल लो, बेटियां बेटा जो बच्चा है वो आपका अपना है यार, किसी और का नहीं है। समझो चीज़ों को कि बेटी है चाहे बेटा है, काम उसने बराबर के करते हैं आज की डेट में। लड़का जो कर सकता है वो लड़की भी कर सकती है। इट्स नॉट लाइक दैट कि हाँ भाई लड़की ही करके दिखाएगी ये काम, सिर्फ लड़का नहीं कर सकता। लड़का भी किचन में काम कर सकता है, लड़की भी करती है, लड़की बाहर जॉब भी करती है, लड़के भी जॉब करते हैं। अभी ड्यूरिंग दिस कल से लेके अभी तक मेरे पास आपके चैनल वाले लड़कियां भी आई हैं, लड़के भी आए हैं, रात भर बैठे भी थे, कितनी देर तक बैठे भी थे। तो it's a part of life. ये आपको uh, समझना पड़ेगा कि लड़कियां ऐसा नहीं है, उनको आप अपॉर्चुनिटी दोगे और कुछ दिखाओगे, उनको रास्ता दिखाओगे ना, तो लड़कियां भी वो सब अचीव कर सकती हैं।